गुरुवार शुक्रवार की रात्रि करीब तीन बजे सिंगोली से दो किलोमीटर दूर ग्राम पंचायत पटियाल के जराट गांव में अचानक आग लग गई। बताया जा रहा है कि किसान शांतिलाल पिता अमरचंद धाकड़ के बाड़े में आग लगी है। जानकारी में सामने आया कि किसान के बाड़े में रखी मक्का की करीब 12 ट्राली कड़प जलकर खाक हो गई। आग की लपटें इतनी तेज थी कि पास ही के बाड़े में पशुओं के खाने के लिए गेहूं सोयाबीन के खाकले में भी आग लगने से सब कुछ खाक हो गया, जिससे किसान शांतिलाल पिता अमरचंद को लगभग सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये का आर्थिक नुकसान होना प्रतीत हो रहा है। इस नुकसान की भरपाई के लिए गांव के जागरूक उप सरपंच विक्रम सिंह चुंडावत व भाजपा नेता हिम्मत सिंह चुंडावत द्वारा किसान को सरकारी मदद से आर्थिक सहायता प्रदान करने की मांग की गई है।